तो आप अगर पहली क्लास को देखोगे ना तो मैंने क्या कहा था कि आपके accounts के अंदर दो है ब्रांच के अंदर, एक क्या था हमारा एट कॉस्ट, चार क्वेश्चन इसके थे कर लिए, फिर एट आईपी उसके भी हमने क्वेश्चन देख लिए, ज़्यादा बड़ा नहीं है। उसके बाद आएगा स्टॉक डेटर, फिर ये ब्रांच हमारा खत्म हो जाता है। तो स्टॉक डेटर सिस्टम में क्या रहेगा, फॉर्मेट समझना ज़्यादा जरूरी है। हमारा है stock debtor system, branch account बनाएंगे, और सर जब branch account हम बनाएंगे तो इस branch account के अंदर हम सीखेंगे कौन सा मेथड, कौन सा सिस्टम, तो that is stock debtor system. Stock debtor system, stock debtor system को बनाने के लिए आपको कुछ नंबर ऑफ अकाउंट बनाना पड़ेगा। सर हम इसके अंदर कौन कौन सा अकाउंट बनाएंगे? Number one stock account, number दो ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, नंबर तीन डेटर अकाउंट, नंबर चार पेटी कैश अकाउंट, नंबर पांच बैंक अकाउंट। तो ये मेजरली पांच अकाउंट है। जैसे पिछले वाले में करा था तो मेन एक ही अकाउंट था, और हो सकता था दो भी बन जाए, हो सकता था तीन भी बन जाए, हो सकता था पांच भी बन जाए। यहां पे मेन रहने वाला है हमारा ये दो, ये तो बनेगा ही बनेगा। अब हो सकता है कि बाकी के ये हेल्पिंग अकाउंट हमारे बन भी सकते हैं और नहीं भी बन सकते। जो डेटर सिस्टम किया था और जो स्टॉक डेटर सिस्टम कर रहे हैं, दोनों में प्रॉफिट सेम ही आता है, ठीक है ना। तो एक बार फटाफट से हम फॉर्मेट स्टार्ट करते हैं। सर ये एक्चुअल में है क्या? फॉर्मेट के बाद जब हम क्वेश्चन देखेंगे तो एक्चुअल हमें पोजीशन समझ में आने लगेगा कि है क्या चीज़ ये। तो सर एक सबसे पहले स्टॉक अकाउंट, और ये ना ऐसा नहीं सिर्फ बनाएंगे, हम समझेंगे भी। अब बताइए सबसे पहले मुझे, मेरा बड़ा बेसिक सा और बड़ा छोटा सा सवाल है, जो स्टॉक है हमारे बिजनेस के लिए एसेट्स है, लाइबिलिटी है। हमने डेटर अकाउंट भी ऐसे ही बनाया था सोच सोच के कि क्या है, उसी तरीके से इसको बना लेंगे।
क्या आएगा आपका यहाँ पर्टिकुलर, पर्टिकुलर, यहाँ पे आएगा हमारा ब्रांच स्टॉक अकाउंट, ठीक है। स्टॉक अकाउंट देखिए आप, स्टॉक हमारा क्या होता है, एसेट्स होता है। स्टॉक क्या होता है, एसेट्स होता है। बच्चे कह रहे हैं सर एस, ठीक है एसेट्स। सर क्वेश्चन की पीडीएफ ऑलरेडी आपके पास बुक है, जो कि आप उसी बुक के ही क्वेश्चन कर रहे हैं जो जे आर मोगा बुक है। तो हमारा स्टॉक एसेट्स है तो इसका इधर से शुरू होगा, यानी इसका मैं सबसे पहले क्या पूछूँ आपसे, तो आप बताना, जवाब देना। आप बताओ बैलेंस बीडी किधर होगा इसका, टू में होगा बाय में होगा? बैलेंस बीडी टू में होगा, क्योंकि ये एसेट्स है तो इसका होगा टू बैलेंस बीडी, है ना। बैलेंस सीडी किधर होगा बताओ, बाय में। मैं नीचे लिख देता हूँ बाय बैलेंस। अब ये बैलेंस सीडी और बैलेंस बीडी होगा किस चीज का, स्टॉक का ही होगा, स्टॉक बना रहे हैं तो ये होगा हमारा आईपी पे, ठीक है ना। मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूँ आईपी पे होगा, यानी सर आईपी मैं अब समझाने की जरूरत नहीं है, जो पहले समझा था वही है, ठीक है। अब ये बढ़ेगा इस साइड से, एसेट से तो बढ़ेगा किस साइड से और घटेगा किस साइड से, बाय से। तो बढ़ाने का रीजन देख लेते हैं क्या क्या हो सकता है। अब ध्यान से देखिएगा बढ़ने का रीजन नंबर वन, अगर मेरे पास सामान आएगा यानी गुड सेंट, गुड सेंट सामान आएगा तो बढ़ेगा। अगर हमारे पास सामान आया गुड सेंट तो बढ़ेगा सर, गुड सेंट, और ये भी किस पे होगा सर, आईपी पे। और कब बढ़ सकता है हमारा स्टॉक बताओ, दिमाग लगाओ लॉजिक, कब बढ़ेगा हमारा स्टॉक? अगर मैंने कोई रिटर्न किया और वो रिटर्न वापसी आ जाए तब भी बढ़ जाएगा, यानी अब सेल्स रिटर्न होगा तो भी सेल्स रिटर्न, मैंने कस्टमर को सामान बेचा उसने वापसी कर दिया फिर बढ़ जाएगा, है ना। अब घटने का रीजन क्या है, सामान बेच दो तो घट जाएगा सर। अब सामान जब बेचेंगे तो घट जाएगा, यानी सेल्स, अब बताओ कैसे सामान बेचेंगे तो हमारा स्टॉक घट सकता है? अगर नगद बेचेंगे तो घटेगा ही नहीं घटेगा। अगर हमने दस आइटम था हम बेच रहे हैं, हमारा स्टॉक है, तो नगद बेचे चाहे उधार बेचे, दोनों में ही घटना है हमारा स्टॉक तो। तो इसलिए इसके नीचे जो सेल्स होगा वो दोनों आएगा यहाँ पे। कौन कौन सा सर? कैश भी और क्रेडिट भी, दोनों सेल आएँगे अब यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। और कब घट सकता है, दिमाग लगाओ, लॉजिक लगाओ। और कब घट सकता है? अगर हम सामान वापसी कर दे किसको, हेड ऑफिस को। कौन ब्रांच का अकाउंट है ये, वापसी कर दे किसको, हेड ऑफिस को। तो कहां लिखेंगे? बाय साइड में रिटर्न।
सामान रिसीव होगा।
तो ये आ गया ना good sent, good sent receive ही तो है, क्योंकि हेड ऑफिस ने सेंड किया है, बना हेड ऑफिस रहा है लेकिन ब्रांच के लिए बना रहा है, इसलिए वो बोल रहा है हमने गुड सेंड किया है, ठीक है ना, गुड्स रिसीव ही है। रिटर्न टू एच ओ ये हो जाएगा। कई बार ग्राहक भी डायरेक्ट रिटर्न कर देते हैं, जैसे ग्राहक ने ना ब्रांच को ना करके डायरेक्ट किसको कर दिया, एचओ को, तो हम उसकी बाद में बात करेंगे, ठीक है। अब बैलेंस सीडी यहां तक समझ में आ रहा है सब कुछ। अब क्या हो सकता है, अगर आपका मान लेते लॉस हो गया, लॉस किसी प्रकार का हो, चाहे नॉर्मल हो एबनॉर्मल हो, आपका स्टॉक तो घटेगा ही, तो किधर लिखना चाहिए उसे बताओ, बाय साइड में। तो बाय आपका चाहे नॉर्मल लॉस हो या फिर क्या हो, एबनॉर्मल लॉस, हाँ abnormal loss. Sir abnormal loss में क्या हो सकता है? एबनॉर्मल लॉस आपको सवाल में हालांकि गिवन होगा ये एबनॉर्मल लॉस है, लेकिन ऐसे हो जाए loss by theft, loss by fire, आपका ये प्लीफर्ड हो जाए, या फिर आपका शॉर्टेज भी आ जाता है एक बार को यहाँ पे, तो इस तरीके के लॉस होंगे, स्पॉइलेज हो जाए तो आपका ये लॉस क्या होगा, हमारा एबनॉर्मल होगा। नॉर्मल लॉस के लिए सवाल नॉर्मल लॉस बोल देगा, ठीक है, यहां तक समझ में आ रहा है। अब यहां पे एग्जामिनर का उद्देश्य क्या रहेगा आपसे ज्यादा से ज्यादा, एग्जामिनर का मेन मोटिव क्या रहने वाला है, ये क्या हो रहा है, हाँ हाँ फ्री सैंपल में भी घट जाएगा, फ्री सैंपल में भी घटेगा, ठीक है ना, हम फ्री सैंपल देंगे अगेन इधर आ जाएगा। अब मान लेते हैं कई बार ऐसा होता है ना, हमारे पास दो ब्रांच है, एक दिल्ली ब्रांच एक यूपी ब्रांच, और मुंबई ब्रांच जो है वो एचओ है, और ये एक दिल्ली का ब्रांच है और यूपी का भी एक। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि मुंबई और दिल्ली के बीच में सफर फासला और यूपी और दिल्ली के बीच में फासला, तो किसके बीच में कम फासला है? तो अगर मान लेते हैं यूपी के पास बहुत सारा स्टॉक पड़ा हुआ है और दिल्ली ब्रांच के पास स्टॉक ही खत्म हो गया, तो हेड ऑफिस ना इंस्ट्रक्शन दे सकता है इसको कि भाई मेरे पास तो जाने में टाइम लगेगा, तेरे पास पड़ा हुआ एक काम कर दो, फटाफट जा और तू दिल्ली ब्रांच को सामान भेजवा दे, वहां से ग्राहक वापस आएंगे। ऐसा होता है। मान लेते हैं हम यूपी ब्रांच का ही काम कर रहे हैं, तो यूपी ब्रांच को इंस्ट्रक्शन आ गया, कहां से आ गया कि सामान किसको भेज दो। तो जब यूपी ब्रांच जो मैं बना रहा हूं, अगर मुझे इंस्ट्रक्शन आ गया भेजने का, तो मेरा स्टॉक क्या होगा, कम होगा ज्यादा होगा? तो मैं बाय साइड में लिखूंगा by transfer to other branch लिख देता हूं। समझ में आए बात? अब मान लेते हैं कई बार स्टॉक ना यूपी में खत्म हो गया और दिल्ली में खूब सारा पड़ा हुआ है, तो अब हेड ऑफिस किसको इंस्ट्रक्शन देगा बताओ? दिल्ली को देगा। क्या बोलेगा, किसको सामान दे दो? तो अब जब यूपी का मैं अपने लिए बना रहा हूं, यूपी के लिए इंस्ट्रक्शन मिला तो किधर लिखेंगे? टू साइड में लिखेंगे ना। क्या लिखेंगे? टू गुड्स रिसीव हो गया फ्रॉम अदर ब्रांच, हम सिर्फ लिखेंगे गुड्स। आप इन शब्दों देखो, आप अगर रट्टाफिकेशन मारोगे ना तो नहीं कर सकते भाई, आप लॉजिक को पकड़ो। जब सवाल गिवन होगा और आपको पता है स्टॉक अकाउंट बनाना है, तो वो कैसे भी घुमा फिरा के आपसे सवाल बोल दे, कैसे भी घुमा फिरा के आपको कुछ भी बोल दे, आपको पता है भाई ये बोल रहा है इसका मतलब हमारे पास से स्टॉक जा रहा है, तो कुछ भी हो जाएगा तो बाय में। अगर आ रहा है हमारे पास स्टॉक चाहे कहीं से भी आए तो कहां आएगा? टू साइड में। समझ रहे हो बात? अब कई बार ऐसा होता है ना कि जब हम सामान को भेजते हैं ना, जैसे मान लो यहां पे सामान है और हमने सामान भेजना चालू किया और मैंने दो ट्रक भेजे सामान, ठीक है ना, सामान इतना ज्यादा था दो ट्रक भेजा। हेड ऑफिस ने मुझे कहा कि भाई इस ट्रक में पाँच सौ, पाँच हजार का सामान है, इस ट्रक में दस हजार का सामान है। हेड ऑफिस ने फोन किया, भाई मैंने तेरे को कितने का सामान भेज दिया? पंद्रह हजार का। लेकिन मैं यहाँ पे ना पता है क्या करता हूँ, वही आइटम लिखता हूँ जो मैं रिसीव कर लूंगा। तो जब ट्रक आता, आने लगा तो मैंने बोला भैया ट्रक आ जाओ, कितने का सामान आ रहा है? तो एक ट्रक ना अभी आ ही नहीं पाया, उसका मान लेते हैं ट्रक खराब हो गया रास्ते में, पंचर हो गया, नहीं आ पाया, अभी एक ही ट्रक आया। तो मैं यहाँ पे जो गुड सेंट में लिखूंगा ना, वो कितना लिखूंगा बताओ? गुड सेंट में सिर्फ लिखूंगा दस हजार। एक तो ये तरीका है कि भैया दस हजार का माल आया तो दस ही लिखूंगा मैं। दूसरा तरीका एक और ये है कि भैया माल तो आ ही जाएगा ना, माल जाएगा कहाँ? ट्रक खराब हो गया, पंचर हो गया तो ऐसा थोड़ी वो वापसी चला जाएगा वो। तो हम यहाँ पे जो लिखेंगे गुड्स सेंड में, वो कितना लिखेंगे? पंद्रह हजार। गुड्स सेंड में कितना लिखेंगे? पंद्रह हजार। समझना बात को, यहाँ तक समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? फटाफट कमेंट में जवाब दे दीजिए, यहाँ तक समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? आ रहा है समझ में प्रॉपर? कि वहाँ से भेजा कितने? दो ट्रक, पंद्रह हजार, लेकिन मेरे पास आए कितने ट्रक? एक ट्रक, दस का, पाँच का तो नहीं आया। जब मैं क्लोजिंग स्टॉक निकालने गया तो क्लोजिंग स्टॉक मैंने यहाँ पे निकाल के लिखा है, क्लोजिंग स्टॉक निकालने गया तो क्लोजिंग स्टॉक मैंने लिख दिया यहाँ पे आठ हजार। और जो सामान मेरे पास था, जो मटेरियल मेरे पास था पड़ा हुआ, क्लोजिंग स्टॉक इसी में से तो ढूंढ के गिन के लिखूँगा मैं। इतने सारे स्टॉक थे, जितने बिक गए उसमें से जो यहाँ लिख दिया, ठीक है। क्या जो सामान रास्ते में उसको मैं गिन पाऊँगा? नहीं गिन पाऊँगा। ट्रक आ ही नहीं रहा अभी तक, साल का एंड हो गया है। इसका मतलब भैया आज नहीं तो कल आ जाएगा, समझ में आए? तो अब ये क्लोजिंग स्टॉक सर गलत है, क्योंकि लॉ रूल ये कहता है कि अगर आपने इधर पंद्रह हजार रुपए का सामान देखा और ये आठ हजार रुपए छांट के निकाला ना, वो दस हजार के सामान में से आठ हजार रुपए छांट के निकाला है, क्योंकि जो सामान आपके पास पड़ा हुआ है उसी में से तो गिनती से निकाला आपने क्लोजिंग स्टॉक, क्योंकि आपके पास कितना है दस, दस में से दो ही बिका तो उसमें से निकाल निकाल के बोला आठ बच गया है, जबकि आपको छांट के क्लोजिंग स्टॉक किसमें से कैलकुलेट करना चाहिए था। इसका मतलब सर पाँच हजार रुपए इसमें और जुड़ जाना चाहिए। अगर पाँच हजार रुपए मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया तो मतलब है पाँच हजार तेरह हजार रुपए का आपका स्टॉक गोडाउन में है। इसका थोड़ा सा अलग अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करा गया, बोला गया भैया जो आपके पास गोडाउन में उसको तो बैलेंस बीडी में लिखिए, और जो गोडाउन में नहीं है उसको लिख दीजिए गुड्स इन ट्रांजिट। क्या बोला गया? गुड्स इन ट्रांजिट का मतलब होता है रास्ता। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? गुड्स इन ट्रांजिट। बिल्कुल आएगा क्वेश्चन।
शुरू में भेजा और साल के एंड तक भी नहीं पहुँचा।
अरे भेजा तीस तारीख को था मार्च में, हाँ तो तीस तारीख को भेजा तो हो नहीं सकता कि एक साल एक दिन बाद आ जाए, हो सकता है, समझ रहे हो ना?
हम पूरे साल की एक ही साल की एंट्री करते हैं ना तो मतलब
तीस मार्च को सामान आया, ठीक है, तीस मार्च को झट से यहाँ लिख दिया, उसको आने में दो दिन है, अगला साल आ गया, हमें तो क्लोजिंग बनाना ही है ना, तो हम लिखेंगे नहीं कि गुड्स इन ट्रांजिट। आप तीन सौ पैंसठ दिन मतलब कि ट्रक फंसा हुआ है, पंचर ही है अभी, वो दिमाग से निकाल दो, ऐसा सिचुएशन आ जाता है, ठीक है ना, ठीक है। तो यहाँ बैलेंस सीडी लिखा, समझ में आ रहा है? यहाँ पे क्या लिखा मैंने? गुड्स इन ट्रांजिट। इसको थोड़ा साफ साफ लिख देता हूँ, गुड्स इन ट्रांजिट।
क्लोजिंग स्टॉक जो होगा ना, जो बैलेंस सीडी होगा वो तो क्लोजिंग स्टॉक का होगा, और एक होगा goods in transit, goods in transit, ठीक है ना, एक होगा गुड्स इन ट्रांजिट। बताइए कोई दिक्कत, समझ में आ रहा है ऐसा? लेकिन अगर मान लो इधर हमने दस लिखा, इधर अगर हमने दस लिखा तो गुड्स इन ट्रांजिट लिखेंगे? नहीं लिखेंगे, क्योंकि दस ही या दस ही के हिसाब से चल रहे हो आप। गुड्स इन ट्रांजिट इसलिए इधर पंद्रह और इधर दस के हिसाब से क्लोजिंग तो लिखते हैं, ठीक है ना। और बाकी आपको जब भी गुड्स इन ट्रांजिट होगा तो इधर फर्क नहीं पड़ेगा, इधर ही लिखना होगा। अब ये सारा करने के बाद अब हमें लोडिंग लिखना है इसमें, क्या
अगर रास्ते में माल खराब हो गया।
एबनॉर्मल लॉस है तो इधर आ जाएगा। हाँ, माल खराब होने का मतलब आपका माल गया, गया आपका माल बर्बाद हो गया, स्टॉक कम हो गया, तो किधर आएगा? By side. अब ऐसा भी हो सकता है हम किसी को भेज दें और वो रास्ते में लटक गया, तो हमें क्या मतलब, वो वो एंट्री करेगा ना गुड्स इन ट्रांजिट का, हम तो इधर लिख देंगे भाई मैंने आपको माल भेज दिया, समझना बात को, मैंने आपको माल क्या करा, भेज दिया, मैंने भेज दिया। अब मैंने भेज दिया तो मैं तो बाय साइड में लिख दूँगा गुड्स ट्रांसफर टू दिस। अब वो बोल रहा है यार आए नहीं, मैंने तू एंट्री करनी आया तो मेरे को क्या लेना देना है, गुड्स इन ट्रांजिट की कौन एंट्री करेगा, वो करेगा या मैं करूँगा वो, और हम अकाउंटिंग अपनी कर रहे हैं तो हमें मतलब ही नहीं है भैया। तो भेजते टाइम पे ट्रांजिट होगा कोई लेना देना नहीं, और लेते टाइम पे ट्रांजिट होगा तब एंट्री आ जाएगा यहाँ। समझे बात आप? दो चीजें बताइए, कोई दिक्कत बताइए, जितने बच्चे लाइव में किसी को कोई दिक्कत? यानी भेजते टाइम पे होगा तो, तो हमारे कोई मतलब नहीं है, और लेते टाइम पे पूरा आ जाएगा, ठीक है ना। अब लोडिंग की बात करें तो सर लोडिंग किस किस पे निकलेगा? लोडिंग की बात करें तो लोडिंग किस किस पे निकलेगा? यानी सर इन दोनों को छोड़कर सब पे, एक इस पे और एक सेल्स रिटर्न को छोड़कर, नहीं इनफैक्ट सेल्स रिटर्न पे भी निकलेगा क्योंकि सेलिंग प्राइस। अब लोडिंग निकालेंगे तो किधर आएगा सर? इसका लोडिंग इस साइड और इसका लोडिंग, तो रिटर्न टू एचओ का मैं इधर लिख रहा हूं। लोडिंग का मतलब क्या है सर? स्टॉक रिजर्व, वही जो सीखा था। मैं इधर लिख रहा हूं लोडिंग, और वो जो परसेंटेज सिखाया था ना वो काम आएगा। लोडिंग के अंदर क्या क्या आ सकता है?
रिटर्न पे लोडिंग, और किस पे आ सकता है आपका? <coughs> मैंने थोड़ा सा मिस्टेक में गलत चला गया, लोडिंग यहाँ नहीं लिखेंगे, कहीं और लेके जाके लिखेंगे। आपको बस पता होना चाहिए किस किस पे लोडिंग निकलेगा। यानी बड़ी सीधी सी बात है सर, इसके ऊपर भी लोडिंग निकलेगा, इसके ऊपर भी लोडिंग निकलेगा, इसके ऊपर भी लोडिंग निकलेगा। गुड्स रिसीव मैंने एक्स्ट्रा लिखा है, इसके ऊपर भी लोडिंग निकलेगा। गुड्स सेंड तो ये तो समझाने के लिए था, मैं इसे मिटा दूँ, है ना। अब इधर से आ जाते हैं, इसके ऊपर लोडिंग नहीं निकलेगा, इसके ऊपर लोडिंग निकलेगा। नॉर्मल लॉस पे लोडिंग नहीं निकलता है, एबनॉर्मल पे लोडिंग निकलेगा, ट्रांसफर के ऊपर भी लोडिंग निकलेगा और क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर भी लोडिंग निकलेगा। समझ में आई बात? सर इन लोडिंग को ना हम यहाँ नहीं रखेंगे। पहले क्या था, इसके लोडिंग को निकाल के हम इधर रख देते थे और इसके लोडिंग को निकाल के इधर। अब हमने क्या करा, इसके लिए एक सेपरेट अकाउंट बना लेंगे। समझ रहे हो बात?
इसमें बीडी पे तो लोडिंग पे निकाला इधर सीडी भी
बीडी पे भी टिक मारा है ना,
इस सीडी पे ऐसे रहेगा सीडी पे नहीं निकलेगा।
सीडी मतलब ये तो है ना, सीडी, सीडी तो वर्ड है, इसके अंदर तो ये कंटेंट है, ठीक है ना।
और उस पे निकलेगा।
बीडी स्टॉक ही है वो तो, ठीक है ना। अब पहले जैसे कि डेप्रीशिएशन के लिए एक अलग अकाउंट बना लेते थे, सेम ऐसे यहाँ पे भी एक अलग अकाउंट बना लेंगे। उस अकाउंट का नाम क्या होगा सर? Branch adjustment. उस अकाउंट का नाम क्या रखेंगे? Branch adjustment. बोला ना एक कौन सा बनने वाला है, तो इस अकाउंट का नाम होने वाला है हमारा ब्रांच एडजस्टमेंट, ठीक है। चलिए ब्रांच एडजस्टमेंट इधर बनाते हैं। और कई लोग ना इसे ब्रांच एडजस्टमेंट को मैं बता देता हूं, इसको बोलते हैं ब्रांच एडजस्टमेंट। और कई लोग ब्रांच एडजस्टमेंट को ना बोल देते हैं trading and profit and loss account, ठीक है ना। कई बार सवाल में आएगा prepare trading and profit and loss account also. तो trading and profit and loss account किसका है सर? ब्रांच एडजस्टमेंट का ही नाम है। अब ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस से ख्याल आया, यहाँ तो दो चीजें बनेगी, तो यहाँ तक हमारा ऊपर का हिस्सा रहेगा और यहाँ तक इसके नीचे का हिस्सा रहेगा। यहाँ मान लेते हैं ट्रेडिंग और नीचे पी एंड एल, ऐसा कुछ हो गया ना, दो हिस्से में बांट दिया। ऊपर वाले हिस्से में सिर्फ लोडिंग लोडिंग का काम होगा। जैसे इधर का स्टॉक है टू में, तो इधर आएगा बाय में, बाय लोडिंग किस पे सर? ओपनिंग स्टॉक पे, समझ रहे हो। और किस पे आएगा? बाय लोडिंग गुड्स गुड्स सेंट पे। और किस पे आएगा? बाय लोडिंग सेल्स रिटर्न पे।
तो गुड
बाय लोडिंग गुड्स, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, ठीक है ना, समझ में तो आ ही जाएगा। अब इधर भी लोडिंग लिखना है तो इधर इसका लिखेंगे, किस किस का आएगा इधर? टू लोडिंग रिटर्न पे, टू लोडिंग। अब देखना नॉर्मल लॉस पे लोडिंग नहीं निकालते, मैंने टिक नहीं किया ना, नॉर्मल लॉस फुल दिखाते हैं, to normal loss as it is यहां उतार देते हैं। यानी मैं एक बात बोलूं ना तो नॉर्मल लॉस पे हंड्रेड परसेंट लोडिंग बोल सकते हैं, हाँ पूरा, मतलब सौ रुपए का है ना, पूरे सौ रुपए। ऐसा नहीं है कि सौ है तो उसका ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट है तो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट बीस लिखेंगे, नहीं पूरे सौ। तो जो यहाँ नॉर्मल लॉस होगा, एब नॉर्मल लॉस इधर लिख देंगे, टू लोडिंग किसका, एबीएल लिख रहा हूं, ठीक है। अब मैं मान लेता हूं हजार रुपए का सामान था, इसके ऊपर प्रॉफिट रखता हूं मैं बीस परसेंट का, ठीक है। लोडिंग बताइए कितना होगा, हजार का सामान बीस परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन है, तो लोडिंग बताइए कितना होगा, कौन बताएगा? लोडिंग होगा, बड़ी सीधी सी बात है, मैंने हजार पे बीस परसेंट रखता हूं तो दो सौ रुपये। वो आप उस पर मत जाइए, कंफ्यूज मत होइए कि पच्चीस निकालेंगे बीस निकालेंगे, ठीक है। कितना निकालेंगे? दो सौ। अब मैं अगर इसमें पूछूं, हाँ मैंने डायरेक्ट बता दिया, अगर मैंने कहा हजार पे बीस परसेंट यानी दो सौ, अब मैं बड़ा सिंपल सा एक सवाल पूछता हूं कि बताइए इसमें प्रॉफिट का हिस्सा कितना है? दो सौ, क्योंकि लोडिंग को ही तो प्रॉफिट बोलते हैं। अब कॉस्ट का हिस्सा कितना है? आठ सौ। तो यहां पे ऐसे सवाल का कितना आएगा सर? दो सौ। और जो उसका कॉस्ट होगा वो भी तो नुकसान है, वो पी एंड एल में चले जाएगा। एबनॉर्मल दो सौ ऊपर आठ सौ नीचे। मैं एग्जाम्पल में ले लूं, यानी नुकसान तो पूरा ही हो गया, नुकसान होने से स्टॉक तो खत्म ही हो गया, अब प्रॉफिट का थोड़ी नुकसान हो जाएगा आपका। नुकसान तो हमेशा गुड्स का होगा, तो जो गुड्स का नुकसान होगा उसे पी एंड एल यानी यहां भेज देंगे, और जो कॉस्ट प्रॉफिट वाला हिस्सा ऊपर चला जाएगा, ताकि हम इससे एक्चुअल प्रॉफिट निकाल पाए। समझ रहे हो? अब इसके बाद क्या है सर, ट्रांसफर टू ब्रांच, इस पे भी लोडिंग निकाल लो।
ट्रांसफर। सर और क्या होने वाला है, बैलेंस सीडी पे भी टू लोडिंग क्लोजिंग पे, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ दो संभावनाएँ बन गई सर, दो संभावनाएँ कौन सी बन गई, या तो ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है ना, तो मैं मान के चलता हूँ ज्यादा से ज्यादा तो जीपी आता है, तो ग्रॉस प्रॉफिट अगर आया तो इधर लिख देंगे टू जीपी, टू जीपी, बिल्कुल वही है। और इसका जीपी किधर आ जाएगा, बाय जीपी। अब यहाँ सारे खर्चे आ जाएँगे सारे, अब चाहे डिस्काउंट ऑन डेटर हो, अब यहाँ पे आएगा, यानी टोटल खर्चे आ जाएँगे। पहले हमारा ओपनिंग और क्लोजिंग डेटर था तो एडजस्टमेंट लग जाता था बीच का खर्चा, लेकिन अब, अब चाहे भैया ब्रांच खर्चा करे, हेड ऑफिस खर्चा करे, लेना देना नहीं है, सारे खर्चे आएँगे, समझ रहे हो। तो यहाँ पे सारे खर्चे क्या क्या हो सकते हैं सर, डिस्काउंट, बैड डेट्स, और क्या हो सकता है हमारा, Salary, general expense, other expense, सब आ गया है ना। ज्यादा लंबा खींच के क्या करूँ, आपको पता ही है कि सैलरी आ गया आपका, ऑफिस एक्सपेंस आ गया, वाटर बिल हो गया, चाहे पेपर का खर्चा हो गया, स्टेशनरी का हो गया, सब आ जाएगा ना। अब कई बार एबनॉर्मल लॉस में इंश्योरेंस कंपनी हमें पैसे दे देता है क्लेम, तो उसे लिए हम, वो हमारे लिए इनकम है। जैसे मान लेते हैं हज़ार का सामान जला, एबनॉर्मल लॉस हुआ, मैंने इंश्योरेंस करा रखा तो इंश्योरेंस कंपनी देगा ना, इंश्योरेंस कंपनी वाला भाई मैं छः सौ दूँगा तेरे को, तो मैंने बोला कोई बात नहीं, मेरा बन गया इनकम, और इस छः सौ को मैं पता है कहाँ दिखा दूँगा, बाय साइड में, बाय इंश्योरेंस, समझ रहे हो। और यहाँ पे टू साइड में एक फाइनली आ जाएगा पेटी एक्सपेंस, और ये ना बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे आउटस्टैंडिंग में ऐड हो जाता था, पुराना दे रखा है आउटस्टैंडिंग भी दे रखा है, तो क्या करेंगे अपन, ऐड कर देंगे, वही बिल्कुल सेम वही रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे जब हम टोटल करेंगे, यहाँ पे जब हम टोटल करेंगे तो यहाँ पे अब निकल के आएगा पता है क्या, नेट प्रॉफिट। यहाँ पे क्या निकल के आएगा, नेट प्रॉफिट निकल के आएगा, समझ रहे हो। अब बाकी के अकाउंट को समझो, मैंने क्या बोला सर, एक ब्रांच बनाएँगे, एक ये बनाएँगे, ये तो समझ में आया। डेटर क्यों बनाएँगे, क्या डेटर अकाउंट इसमें यूज हो रहा है सर? हो रहा है। बताओ डेटर कहाँ यूज हो रहा है, डेटर का कुछ अमाउंट बैलेंस वैलेंस यूज हो रहा है कहीं यहाँ पे?
ये ये तो डेटर से ही निकलेगा क्रेडिट सेल्स कई बार तो। अगर आपको क्रेडिट सेल्स दे दे मतलब ही नहीं डेटर का, कोई लेना देना नहीं डेटर का, समझ में आ गया। इसके बाद मैंने बोला सर एक क्या बनाओ आप, पेटी एक्सपेंस। पेटी एक्सपेंस कहाँ यूज हो रहा है? अगर दे दे आपको करंट ईयर का पेटी एक्सपेंस, इस पे मैंने बाकी बोला था अलग से डिस्कस करेंगे, जरूरत ही नहीं है। इसके बाद एक मैंने बोला बैंक अकाउंट, तो सर बैंक अकाउंट की जरूरत पड़ सकती है आपको कैश सेल्स निकालने के लिए। तो अगर सारी जानकारी है तो branch account, stock, debtor system बस यही है, इससे अलावा कुछ नहीं। और बाकी के जो अकाउंट बनेंगे इसकी हेल्प करने के लिए बनाया जाएगा बस। पहले कॉन्सेप्ट को, थॉट को समझिए आप, समझ रहे हैं? तो एक अकाउंट क्या है, स्टॉक। स्टॉक कितना आसान है, इधर से आएगा स्टॉक और इधर से निकल जाएगा। बाकी इसमें से कोई हमेशा पता है इसमें क्या निकलेगा आंसर में, बैलेंस सीडी ही निकलेगा ज्यादा से ज्यादा। और उसके बाद जितने भी इधर की साइड है सभी के हम क्या करेंगे, टू वाले का जितने भी लोडिंग है बाई में ले जाएँगे, किसमें, ब्रांच एडजस्टमेंट में, और बाई वाले का कहाँ ले आएँगे, और वहाँ से निकलेगा जीपी और पी एंड एल में सारे खर्चे डाल के हम क्या निकाल लेंगे। इवन तो अभी पहला सवाल किया था ना हमने, तीसरा सवाल किया था वो एज पर डेटर सिस्टम किया था, और उसी को मैं इसी मेथड से करूँ तो आंसर सेम रहेगा, कोई फर्क नहीं आएगा। तो कई बार क्वेश्चन भी ऐसा आपके बुक में भी सवाल होगा कि verify also, stock debtor system का क्वेश्चन होगा, वो कहता है वेरीफाई ऑल्सो, तो कहने का मतलब है भैया स्टॉक डेटर के सिस्टम से निकाल ले तू नेट प्रॉफिट, और तेरा नेट प्रॉफिट निकल गया ना तो एक बार डेटर सिस्टम से भी निकाल ले, अगर मैच हो जाता तो वेरीफाई हो गया। सेम सवाल कोई तो हाँ दो बार करके पूछ लेता है वो, तो वो एग्जाम में तो नहीं आएगा इतना लंबा, लेकिन बुक के अंदर ऐसे क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं, इवन गिवन भी है। पहले बताइए सर अलग अलग बनाएँगे क्या सर, इसे अलग अलग बनाएँगे या एक में ही? अब बच्चे बोल रहे हैं सर इसे अलग अलग बनाएँगे या एक में ही बना दे, आप एक में बना दीजिए कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। अगर क्वेश्चन स्पेसिफिक कहता है कि ट्रेडिंग बनाओ पी एंड एल बनाओ, तो इसका नाम ट्रेडिंग कर देना और यहाँ लाइन खींच के इसको पी एंड एल कर देना, बात ही खत्म हो गई। समझ गए बात आप? इसी को ब्रांच एडजस्टमेंट कहते हैं। बताइए यहाँ तक कोई डाउट, यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट समझ में आ रहा है पूरा? ठीक है, तो अभी एक सवाल हम करने नहीं जा रहे, हम सवाल यहाँ पे आप बताना कहाँ जाएगा सिर्फ, ठीक है ना। एक क्वेश्चन आपको दिखाऊँगा और आप बता देना कहाँ कहाँ जाएगा, ठीक है। या बुक दिखा दो, बुक से ही पढ़ देता हूँ मैं एक क्वेश्चन, आप निकाल के दे दो एक question, branch debtor stock debtor system वाला। मेरे सामने ना मैं बोलता जाऊँगा और जितने बच्चे लाइव में ना वो भी साथ के साथ जवाब देंगे, चुपचाप नहीं बैठना। और मैंने यूट्यूब का लिंक भी दे दिया है आपको, मैं दोबारा शेयर कर देता हूँ कि भाई सब्सक्राइब कर लो, इसी पे आगे की नोटिफिकेशन मैं डालूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। पुराना चैनल हमारा हैक हो चुका है, जो बड़ी दुख की बात है।
देखो क्वेश्चन नंबर दस है, ठीक है? सिर्फ़ आपने ये बताना है जाएगा कहाँ, ठीक है? अगर आपको ये चीज़ें समझ में आ गई ना तो आप बता सकते हो जाएगा कहाँ। क्वेश्चन नंबर दस में कहता है ये, क्वेश्चन में कहता है Agra head office surplus goods branch Alwar है, उसमें भी है अलवर वाला।
पेज नंबर बता दीजिए।
Page number thirty one to
हाँ अलवर वाला है या नहीं है? है, मैंने कराया हुआ है। स्टॉक विच ब्रांच आपका छियासठ हज़ार है। छियासठ हज़ार है। भाई, और प्रोग्राम के अंदर फोर्टीन ऑनर्स के अंदर दस पुरानी बुक में ग्यारह भी हो सकता है, देख लीजिए, आपके पास किताब है। ठीक है, किताब है आपके पास। अब यहाँ पे गिवन है branch stock at invoice price छियासठ हज़ार रुपए स्टार्टिंग में गिवन है। ठीक है ना, मैं पढ़ दूँ इसको? अभी हम सवाल नहीं कर रहे, जस्ट आपका नॉलेज टेस्ट कर रहे हैं कि कितना आपको समझ में आ रही है मेरी बातें। तो पहला पॉइंट गिवन है स्टॉक बैलेंस ऑन एक एक बीस को, यानी सर ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाएगा ये? आपको जवाब पता है कैसे देना है? आपको जवाब देना है सर ये जाएगा स्टॉक अकाउंट के डेबिट साइड, ठीक है ना? कहाँ जाएगा बताइए, लाइव वाले बच्चे भी बता दें फटाफट, कहाँ जाएगा ये? स्टॉक अकाउंट के डेबिट साइड। इसके बाद अगला पॉइंट है डेटर, एक एक दो हजार बीस का डेटर। तो अब ये डेटर अकाउंट बनाना पड़ेगा, मैंने हालाँकि बनाया नहीं है तो आप समझ जाइए ये डेटर कहाँ जाएगा, डेटर अकाउंट में। इसके बाद देता है पेटी कैश का बैलेंस एक एक बीस का, ये पेटी कैश अकाउंट के अंदर जाएगा, यानी ओपनिंग बैलेंस जिस अकाउंट से रिलेटेड है वहाँ पहुँचा देंगे। कहता है goods receive from head office, कहाँ जाएगा ये? Goods receive from head office कहाँ जाएगा? ब्रांच के डेबिट में जाएगा। समझ में आ रहा है ना? अंजलि ने भी जवाब दे दिया है। कहता है क्रेडिट सेल्स कहाँ जाएगा? Sorry goods return to HO कहाँ जाएगा? ब्रांच स्टॉक, branch account नहीं है, ब्रांच स्टॉक बोलना है इसको, ब्रांच स्टॉक के क्रेडिट साइड रिटर्न है ना। क्रेडिट सेल्स कहाँ जाएगा?
branch
सेल्स रिटर्न कहाँ जाएगा? डेबिट में जाएगा और डेटर में भी जाएगा, ध्यान रखना। सेल्स रिटर्न डेटर में आता ही नहीं आता, अभी करा था, आता है ना, तो वहाँ भी जाएगा। कैश सेल्स भी यहीं पे आ जाएगा।
स्टॉक अकाउंट के क्रेडिट साइड में। Allowances customer already adjusted, discount है पी एंड एल के डेबिट में आ जाएगा। ठीक है, इस पर डिस्कस करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आप ये क्वेश्चन करिए, मैं बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन इस टाइप के हम देखेंगे। कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, कोई काम है क्या? कहाँ जाता है cash receive from debtor? Debtor account में जाएगा ये। Discount allowed to debtor, P and L में भी जाएगा और डेटर में भी जाएगा। एक्सपेंस पेटी कैश सारा दे रखा है, सैलरी वैलरी ये सब दे रखा है, ये पी एंड एल में चला जाएगा। स्टॉक का बैलेंस दे दिया, पेटी कैश का बैलेंस दे दिया। तो इस तरीके से सवाल आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया होगा कि किस अकाउंट किससे रिलेटेड है। जब मैं पूरा का पूरा क्वेश्चन करूंगा तो हंड्रेड परसेंट आपको श्योर हो जाएगा, बस ऐसे है। मैंने जितना आज की क्लास में चर्चा किया है ना, बच्चा अगर इस क्लास को अच्छे से देख लेना, अच्छे से समझ ले तो कोई भी क्वेश्चन कर सकता है। सिर्फ अंडरस्टैंडिंग डेवलप होना चाहिए। और जो बच्चा सिर्फ इसको उतार लेगा और उसके बाद क्वेश्चन करके पढ़ पढ़ के लिखेगा, अरे गुड्स रिसीव इधर है, ये इधर है, तो नहीं कर पाएगा। यानी इसके अंदर क्या है, लॉजिक है, सिंपल। भैया स्टॉक अकाउंट है, इधर से बढ़ाना है, इधर से घटाना है। इसका लोडिंग उठा के हमें बाय साइड करना है, बाय वाला लोडिंग उठा के टू साइड करना है, पी एंड एल में सारे खर्चे डालना है। यही तो चार पांच बातें आपको याद रखनी है। अगर ये चीज आपको समझ में आती है तो दैट्स इट, आपका खत्म हो जाएगा। इसके हेल्प करने के लिए कुछ अकाउंट बन सकते हैं, डेटर, पेटी कैश, बैंक, और भी कुछ बनाना चाहे तो बन सकता है। डेबिट साइड क्लियर है यहां तक? तो हम कल सुबह 11 बजे क्लास रख रहे हैं। 11 बजे वाली क्लास के अंदर हम कम से कम तीन सवाल करेंगे इसके, जिससे हमारा ये branch account खत्म हो जाएगा। बड़े बड़े तीन सवाल देखेंगे कल हम। और कितने क्वेश्चन है टोटल? बत्तीस। इंटर डिपार्टमेंट ब्रांच, ये तो अभी नहीं करेंगे। डिपार्टमेंटल ब्रांच तो अलग ही चैप्टर से करेंगे। तो सर सवाल है अट्ठाईस, तो कल तीन क्वेश्चन करेंगे। तीन क्वेश्चन करने के बाद आपको दस बारह क्वेश्चन दे दूंगा मैं होमवर्क के लिए, जो कि आप करोगे। और मेन चीज देखो, मैं यहाँ पे मेहनत तो कर ही रहा हूं, आपके पेपर बहुत पास आने वाले हैं। आपको थोड़ा अपना भी एफर्ट लगाना है, अपना भी दिमाग लगाना है। इसके अंदर सॉल्यूशन भी गिवन है, तो कई बार आप जब रुक जाओ उस सॉल्यूशन की हेल्प लेना। अगर सॉल्यूशन के देख के आपका अंडरस्टैंडिंग कॉन्सेप्ट के हिसाब से मैच कर गया और वो सॉल्यूशन वहीं पर डला है तो छोड़ देना। लेकिन आपने सॉल्यूशन को देख के आंसर को टेप दिया लेकिन समझ में नहीं आया कि वो सॉल्यूशन ऐसा क्यों लिखा गया था, तब आपके लिए प्रॉब्लम है। वो चीजें आप मेरे से पूछोगे WHATS APP पे, ठीक है ना, समझ में आ रहा है? तो फटाफट से इसको नोट कर लीजिए आप, जितने ऑफलाइन बच्चे हैं और ऑनलाइन वाले भी बच्चे नोट कर लेंगे इनको।